हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं Satluj Jal Vidyut Nigam लिमिटेड की as an S J V N quickly analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एस जे वी एन में आज आप देख रहे होगे स्टॉक में बुलिश मोमेंटम था, सडन अपवर्ड लगा और यहाँ पे स्टॉक ने चैनल का ब्रेकआउट भी दिया है। साथ ही साथ आप देखें यहाँ ट्रेंड लाइन का जब ब्रेकआउट हुआ तो साइकोलॉजिकल लेवल जो हंड्रेड था वो भी सस्टेन कर गया। तो अब इसके कुछ लेवल्स बताऊंगा, वो नोट डाउन करिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे सेल, सेलिंग जो आज अपन को देखने को मिली है वो एग्जैक्ट 103 के लेवल के आसपास रही है। ये अपने सेलर्स सबसे ज़्यादा एक्टिव यहीं पर थे 103 के पास पास, इसके ऊपर क्योंकि स्टॉक जा नहीं पाया। वहीं बायर्स के आप बात करें, बायर्स का पर्सपेक्टिव सबसे ज़्यादा देखने को मिला है यहाँ पे, सबसे ज़्यादा बायर्स यहाँ से एक्टिव थे। कल का ही कंटिन्यूएशन रहा और 94 के अराउंड से यहाँ से बुलिशनेस रही। ट्रेंड लाइन के आसपास आप देखें 100 का साइकोलॉजिकल लेवल था जो कि सस्टेन कर गया और पहले भी यहीं से रिवर्सल आते हुए देखने को मिला था। यहाँ आप देख रहे होगे ये पुरानी कैंडल्स थी, साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन नहीं कर पाया था, रिवर्सल आया था, फिर स्टॉक नीचे आया, उसके बाद फिर धीरे धीरे अब ये साइडवेज के बाद फिर से बुलिश हुआ है। तो कुछ ऐसा चल रहा है एस जे वी एन। तो बाय टुमारो अगर स्टॉक फिर से बुलिश रहता है, क्योंकि जो अच्छी बात रही आज के ट्रेंड लाइन की जो ब्रेकआउट हुआ है उसके बाद क्लोजिंग भी आप देखें ट्रेंड लाइन के ऊपर हुई है, तो कहीं ना कहीं बायर्स एक्टिवनेस कल ज़्यादा देखेगी। तो कल के दिन अपना जो पहला टारगेट ऊपर की दिशा में रहेगा वो अपन 105 मान के चल सकते हैं। 105 इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल के 5 पॉइंट बाद तक आप देखें हमेशा सेलर्स एक्टिवनेस रहती है, इसीलिए 105 तक अपन को सेलर्स एक्टिवनेस रहेगी। और सेलर्स यहाँ तक तो दम रखते हैं कि स्टॉक वापस 100 के अंदर चला जाए कहीं ना कहीं। तो ये होगा अपना पहला टारगेट। दूसरा टारगेट इसी दिशा में आप 5 पॉइंट और बढ़ाएंगे तो 110, क्योंकि एक चीज़ और रहती है 100 पॉइंट्स का जो लेवल रहता है उसके बाद हमेशा 5-5 पॉइंट बढ़ाइए, वो काम करते हुए नज़र आते हैं। और यहीं अगर आप देखें 50 पॉइंट्स के नीचे के जो लेवल रहते हैं वहाँ 3 और 2 पॉइंट काम आते हैं। इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर यहाँ से आप देखें 5 पॉइंट का अपवर्ड मोमेंटम लेते हैं तो स्टॉक ऑलमोस्ट 5% बढ़ेगा ईजिली। इतना मोमेंटम अगर कोई भी स्टॉक दिखाता है तो 5 पॉइंट ही जाता है, इसीलिए ये नॉर्मल मोमेंटम रहता है और साथ ही साथ इतनी बुलिशनेस हर स्टॉक दिखाता है अगर वो बुलिश मोमेंटम पे हैगा। तो अगर एस जे वी एन की वहीं बात करें तो डेली, वीकली एंड मंथली पे अभी भी बुलिश है, इसीलिए। और फाइनल टारगेट इसी दिशा में जो अपना रहेगा वो 115 के आसपास रहेगा। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे आप देखें ऊपर एक और ट्रेंड लाइन का हर्डल है। ये जो ट्रेंड लाइन है ये बनती हुई नज़र आ रही है, इसी ने यहाँ पे बनाया चैनल और ये वाला चैनल कुछ ऐसा सा है, यहाँ से बनी है ये ट्रेंड लाइन फिफ्थ मई 23 से, और यहीं से ट्रेंड लाइन का हर्डल आगे भी ये देखने को मिलेगा आपको। इसीलिए ये ट्रेंड लाइन का हर्डल आगे आने वाले दिनों में आपको बनेगा। तो यहाँ से थोड़े से पुल बैक्स रहेंगे और रिवर्सल्स रहेंगे। बाकी स्टॉक सही चल रहा है, कोई कमी नहीं है। कुछ दिन से साइडवेज था और आप देखें जब ट्वेंटी दिसंबर यहाँ करेक्शन आया था, फिर ये आप देखें बाय बैक हुआ ट्वेंटी फर्स्ट को इतना ही, फिर साइडवेज हो गया। तो मेजॉरिटी ऑफ द स्टॉक्स में यही पैटर्न था और आज फाइनली स्टॉक ने ब्रेकआउट भी दिया है यहाँ पे। तो उम्मीद सही है चलने की और आने वाले आपको इसी हफ्ते में जहाँ तक 115 के टारगेट तो ईजिली देखने को मिल सकते हैं। तो ये तो हो गई ऊपर की बात, सपोर्ट कहाँ लेगा स्टॉक वो देखते हैं।
तो बाय एनी मीन्स अगर कोई अनस्टेबिलिटी रहती है, क्योंकि आज आप देखिए निफ्टी बाईस हज़ार भी क्रॉस कर गया, वो बहुत अच्छी रहा है, बट जिस तेज़ी से निफ्टी भाग रहा है, एक करेक्शन और consolidation in and around the corner ही है। तो उसको नज़र में रखते हुए हमेशा सपोर्ट्स को पता रखना ज़रूरी है अगर आपको अपने स्टॉक्स का। तो यहाँ पे पहला सपोर्ट स्टॉक का बनेगा हंड्रेड पे ही, और ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। हंड्रेड का लेवल ब्रेक अगर हो जाता है तब स्टॉक थोड़ा सा वीक होगा या पुल बैक आएगा फर्दर, क्योंकि हंड्रेड पर बायर्स एक्टिवनेस रहेगी तो वो स्टॉक को ऊपर उठाने की ही कोशिश करेंगे। दूसरा सपोर्ट अगर इसी दिशा में नीचे की तरफ फिर और बनता है तो वो बनेगा 98 के आसपास, और तीसरा सपोर्ट इसी दिशा में अपना बन सकता है 96। ये तीन सपोर्ट लेंगे अपन शॉर्ट टर्म, और अगर इतने नीचे स्टॉक आ रहा है तो ये सपोर्ट काम करते हुए दिखेंगे, और वैसे तो 96 तक नहीं आएगा, बट बाय एनी मीन्स फिर भी आपको पता होना चाहिए कि सपोर्ट्स हैं कहाँ। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.